नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल AAP IAS में। तो आज से नई सीरीज़ हम लोग चालू कर रहे हैं और इस सीरीज़ में हम लोग रोज़ाना टेस्ट लगा रहे हैं, उनका डिस्कशन कर रहे हैं और जो हमारा निकालो prelims 2021 है उसमें डेली बेसिस पे टारगेट्स और शेड्यूल्स के साथ साथ हम लोग टेस्ट भी सॉल्व कर रहे हैं ताकि होलिस्टिक प्रिपरेशन हो जाए यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जाम की। तो आज हम डिस्कस करेंगे इनसाइट का टेस्ट नंबर टू जो कि एंशिएंट इंडिया से बिलोंग करता है। एंशिएंट इंडिया और आर्ट एंड कल्चर का ये टेस्ट है। तो इसका शेड्यूल का सिलेबस मैं स्क्रीन पे स्प्लैश कर रहा हूँ, आप लोग देख लीजिए। तो आइए इस सब्जेक्ट को हम लोग एज अ टेस्ट फॉर्मेट में आप लोग भी सॉल्व करते जाइए। तो पहला क्वेश्चन है, consider the following statement regarding Vedanta school of thought. तो वेदांता के बारे में पूछा है। देखिए यहाँ पे आपको क्या देखना है, अगर किसी ने ये टॉपिक पढ़ा भी नहीं है उस कंडीशन में कैसे सॉल्व करेंगे। वेदांत यानी कि वेदों का अंत, वेदों का अंत मतलब वो फिलॉसफी जो वेदों के अंत की ओर बात कर रही है, यानी कि फिलॉसफी ऑफ उपनिषदा की ओर वो जाने लग जाएंगे। तो वेदों में जो कहा गया उसका डायरेक्ट अपोजिट जो होगा वो यहाँ पे हो जाएगा। तो पहली स्टेटमेंट तो यहाँ से आ जाती है। दूसरा हिंट आपको क्या लेना है कि जैसे ये बात किस पे करता है। अब वेदांत फिलॉसफी की जब भी हम बात करते हैं तो वेदांत का मतलब क्या हो गया, वेदांत का मतलब हो गया द एंड ऑफ वेदास। तो ये स्कूल क्या कहता है, ये स्कूल ये कहता है कि उपनिषदा की टीचिंग्स को जो है हमें फॉलो करना चाहिए। इसके बाद ये दूसरा जो बात कहता है वो ये कहता है कि आत्मा और ब्रह्म दोनों ही एक हैं, ब्रह्मा और आत्मा जो हैं अलग-अलग नहीं हैं, एक हैं और बोथ आर इनडिस्ट्रक्टिबल और इमोर्टल हैं दोनों ही। तो इसके अलावा जो वेदांत फिलॉसफी है वो एम्फेसिस ले करती है कर्म थ्योरी के ऊपर, यानी कि कर्म कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन, जो गीता में भी आ गया है, उसी फिलॉसफी पे वेदांत फिलॉसफी भी काम करती है। और ये, ये कहती है हर आदमी अपने based on his previous karmas take rebirth, यानी कि कोई भी आदमी अपने पूर्व जन्मों के कर्मों के आधार पर ही नेक्स्ट जन्म में उसकी क्या योनि होगी उसका निर्धारण जो है उसके कर्म करते हैं। इसके जो रामानुजाचार्य हैं उनका ये कहना है कि जो वेदांत हैं, जो ब्रह्म हैं, उनमें सर्टेन एट्रीब्यूट्स हैं और वो ये कहते हैं कि with proper love, faith and devotion, अगर हम ईश्वर के प्रति यानी सेल्फ के प्रति जब हमारा वो होगा, दूसरों के प्रति जब हमारा डिवोशन होगा, फेथ होगा, सोसाइटी को डिवोशन होगा, तो डेफिनेटली हम जो है अपने सेल्वेशन यानी कि अपनी मुक्ति का जो है मार्ग जो है वो ले लेंगे। तो इस आधार पे जो है हमारी डी ऑप्शन एलिमिनेट हो जाता है कि शंकराचार्य ने जो है ब्रह्म को सर्टेन एट्रीब्यूट्स की बात कही, तो शंकराचार्य नहीं रामानुजाचार्य था। तो यहाँ पे इस स्टेटमेंट को एलिमिनेट कीजिए, टू एंड थ्री एलिमिनेट हो गया, टू एलिमिनेट हो गया और टू एंड थ्री एलिमिनेट हो गया यहाँ से, और थ्री यानी कि अब बचे क्या वन और टू। तो या दूसरा स्टेटमेंट देख लीजिए, डिनाइज द थ्योरी ऑफ पुनर्जन्म और रीबर्थ। अभी हमने देखा कि पुनर्जन्म के ऊपर ये बात करता है, तो तीनों स्टेटमेंट गलत, एलिमिनेशन मेथड से वन आपका आंसर हो गया। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है which of the following are considered as Triratna of Jainism. तो आपको जैसे कि पता है त्रिरत्न क्या है, right faith, right knowledge, right conduct. तो वन थ्री एंड फाइव यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा। F R F K C, F K C से मैंने याद किया था, एफ के सी से मैंने याद किया था, आप भी के एफ सी से याद कर लीजिए, आप उल्टा कर लीजिए, के एफ सी से याद कर लीजिए, यानी नॉलेज, फेथ और कंडक्ट की यहाँ बात हो वो होगा Triratna of Jainism. K F C मुझे लगता है सभी को ये याद हो जाएगा। अब जानते हैं जैनिज्म के बारे में थोड़े से कुछ फैक्ट जो कि उन्होंने दिए हैं। तो महावीर ने क्या कहा था कि तीन प्रिंसिपल ले डाउन किए थे, right faith, right knowledge, right conduct. या आप इसे ऐसे याद कीजिए, right knowledge, right conduct, right knowledge, right faith, right conduct, K F C. तो के एफ सी से याद कीजिए। अब देखिए ये जो के एफ सी है वो कैसे काम करता है। जब भी हम के एफ सी की बात करेंगे तो वो के एफ सी में ये होगा कि नॉलेज क्या है। सबसे पहले फेथ की बात करेंगे। फेथ का मतलब बुद्ध की जो टीचिंग बुद्धा ने दी उसके ऊपर, सॉरी फेथ का मतलब जो टीचिंग महावीर की है, जो विजडम महावीर का है, उसके ऊपर पूरा पूरा भरोसा होना। नॉलेज की जब हम बात करते हैं, जो theory of acceptance of God है उसके ऊपर जो है ये बात नहीं करते हैं। ये बात करते हैं कि कोई गॉड नहीं है और कोई क्रिएटर नहीं है, सभी ऑब्जेक्ट्स में जो है वो सोल है। इसके अलावा राइट कंडक्ट यहाँ पर बात करता है पांच कस्में लेने की, means a person has to observe five things, not to injure life of anyone, झूठ नहीं बोलना है, चोरी नहीं करनी है, किसी दूसरे की प्रॉपर्टी को एक्वायर नहीं करना है, इसके अलावा एक इमोरल लाइफ नहीं जीनी है। तो इसके अलावा जो बे-, बेसिक टेनेट है, अ, महावीर का, जैनिज़्म का या चाहे बुद्धिज़्म का हो, तो अहिंसा जो है दोनों जगह कॉमन है, डॉक्ट्राइन ऑफ अहिंसा। इसके अलावा जो है महावीर, अ, जो है वो ये मानते हैं कि सोल जो है और कॉन्शियसनेस जो है वो वेरियस डिग्री में जो है वो लाई करती है। इसके अलावा देखिए जो वेदा की अथॉरिटी है और रिचुअल्स हैं उनको जो है जैनिज़्म पूरी तरीके से डिनाई कर देता है। इस, इसके अलावा ये भी जैनिज़्म कहता है कि जितने भी लिविंग और नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म है सभी में सोल मौजूद है। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
Consider the following statement regarding dancing figure of Shiva as Nataraj. The right leg is suppressing the Apasarma, the demon of ignorance. Left leg is Bhujanga Sarita stance which represent Tribhuva that is kicking away from the wheel of illusion. और तीसरा statement, the main right hand held dhol connect with Abhay Hasta of left hand. तो यहाँ पे ऑप्शन वन एंड टू करेक्ट हो जाते हैं। कैसे, आइए जानते हैं इसका डिटेल्ड सॉल्यूशन। देखिए, जब हम बात करते हैं नटराज की, तो नटराज की जब भी बात आएगी तो शिवा को ये डिनोट करते हैं। इसके अलावा देखिए शिव का मतलब क्या है, जो डिस्ट्रॉयर हैं इस कॉस्मिक वर्ल्ड के। तो जब नटराज की बात आती है तो नटराज जो है अपने राइट लेग में, they are balancing on right leg suppressing up अपसर्म, जिसमें कि वो डेमन ऑफ इग्नोरेंस और फॉरगेटनेस को उसी लेग से नीचे दबाए हुए हैं। इसके अलावा देखिए अपने लेफ्ट लेग से, जो कि भुजंग सरिता स्टेंस में है, वो त्रिभुव मुद्रा में जो है माया और इल्यूजन को जो है डिवोटी से बाहर कर रहा है। ठीक है, तो ये वाले जो कॉन्सेप्ट्स हैं नटराजा से रिलेटेड, तो ये तो रट्टा मार कॉन्सेप्ट्स हैं, इनको थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा। नटराज का एक फिगर थोड़ा सा आप देख लीजिएगा कि किस प्रकार से त्रिभुव है, किस प्रकार से उनके पूरी वो है। इसके ऊपर एक वीडियो हम लोग दे देंगे आपको, अगली वीडियो में आप वो देख लीजिएगा पूरा कि कैसे नटराज के जितने डांसिंग स्टेप्स हैं पूरे पूरे, और भी जितनी हमारे जो है फॉर एग्जांपल तांडव है तो उसके क्या क्या पोस्चर्स हैं, तो वो सब चीज़ें हम लोग अगली वीडियो में डिस्कस कर लेंगे। अब बात आती है इस्तानबुल कन्वेंशन की, तो ये किससे रिलेटेड है? तो देखिए इस्तानबुल से आप थोड़ा सा अगर आइडिया लगाना है तो इस्तानबुल से आप ऐसे सोचिए कि वहाँ पे सबसे ज़्यादा क्या होता है, तो वायलेंस की चीज़ें जो हैं सबसे ज़्यादा आती है। तो हम इसको ऐसे मान लेते हैं कि वुमेन और डोमेस्टिक वायलेंस के लिए है, ब्लाइंड तुक्का लगाया हो सकता है सही हो जाए, तो यहाँ पे सही हो जाएगा तुक्का हमारा। तो आइए इस्तानबुल कन्वेंशन के बारे में जानते हैं। देखिए इस्तानबुल कन्वेंशन जिसे काउंसिल ऑफ यूरोप कन्वेंशन भी कहा जाता है, वो बेसिकली किसके ऊपर है? For combating violence against women and domestic violence. इसकी जो ट्रीटी है ये किसके लिए काम करती है? यहाँ पे बात होती है to tackle violence against womens. इसके अलावा देखिए और क्या बात होती है, ये एक लीगली बाइंडिंग फ्रेमवर्क है, यानी कि अगर आप कंट्री ए इसको रेटिफाई करती है, फॉर एग्जांपल कोई कंट्री इसको रेटिफाई करती है तो he has to abide certain norms and conditions, उनको उसे मानना ही पड़ेगा। अब आइए आ, आ, आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि इस्तानबुल कन्वेंशन लीगली बाउंड है या नहीं है, यानी कि बाइंडिंग कन्वेंशन है या नॉन बाइंडिंग कन्वेंशन है। तो आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन है, consider the following statement regarding yoga school of philosophy. तो योगा स्कूल ऑफ फिलोसफी की जब भी बात होगी तो योग से तो क्योंकि सभी लोग परिचित हैं, सभी लोग जानते हैं, तो ये दोनों ही ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे कि it believes that human can achieve salvation by combining meditation, physical application of yogic technique, बिल्कुल सही हो जाता है। इसके अलावा दूसरे स्टेटमेंट पे आइए, these technique lead to release of purusha from prakriti and world eventually lead to salvation. तो ये बिल्कुल ये दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट हो जाते हैं। अब इसका जस्टिफिकेशन थोड़ा सा देख लेते हैं। तो योग जो है दो बेसिक एंटिटी से मिलके बना हुआ है। पहला ये कहता है कि जो सेल्वेशन है वो अटेन किसके द्वारा किया जा सकता है, by the combination of meditation along with yogic posture. तो, अ, मतलब किसके, किस किसके द्वारा किया जा सकता है, अ, जो पोस्चर्स हैं जिसे आसन कहा जाता है उसके द्वारा, और ध्यान और आसन को जब मिलाया जाएगा तो ही जो है योग निकलेगा और वो योग ही जो है आदमी की मुक्ति का मार्ग प्रशस्त करेगा। Means it will lead to the salvation. Yoga plus ध्यान मीन्स मुद्रा प्लस ध्यान इक्वल टू मोक्षा। तो आप इसे ऐसे याद कर सकते हैं। तो ये कहता है कि, अ, जो योगिक पोस्चर्स हैं उन्हीं ने जो है पुरुषा और प्रकृति का जो है, अ, सेग्रीगेशन किया। इसके अलावा देखिए योग स्कूल कब से डेवलप होता है, सेकेंड सेंचुरी में आता है। इसके अलावा जो जब हम बात करते हैं फिजिकल एस्पेक्ट की तो वो डील करता है एक्सरसाइजेस के, पोस्चर्स के, जिन्हें हम आसन कहते हैं। इसके अलावा different types of breathing exercise भी होती हैं जिन्हें प्राणायाम कहते हैं, जो आप लोग सभी जानते होंगे ड्यू टू बाबा रामदेव। अब आगे बढ़ते हैं, देखिए consider the following statement regarding teaching of Buddha. तो बुद्ध की टीचिंग है भाई साहब, तो देखिए यहाँ पे क्या होगा, बुद्ध जी आएंगे, बुद्ध हर चीज़ में क्या कहेंगे, बुद्ध आएंगे, बुद्ध कहेंगे भैया हिंसा मत करो, बिल्कुल मान लिया साहब हम अहिंसा नहीं करेंगे। तो बुद्ध क्या एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड की बात करते हैं। देखिए यहाँ पे हमें ये कह देना है कि भैया हम बुद्ध, बुद्ध हैं, मध्यम मार्गी हैं, भगवान की जब भी बात आएगी हम मौन धारण कर लेंगे, क्या है या नहीं है हम इसके ऊपर बात ही नहीं करेंगे। तो ये स्टेटमेंट एलिमिनेट कर दिए, ये बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। अब ये एलिमिनेट हुआ तो यहाँ पे आ जाइए, A option eliminate, B option eliminate, C option eliminate, answer क्या आया, टू एंड थ्री ओनली, यानी कि बुद्ध ने क्या किया, सोल डज नॉट एग्जिस्ट, ये बुद्धा कहते हैं। इसके अलावा ये क्या एम्फेसिस करते हैं, कर्मा के ऊपर ये एम्फेसिस ले करते हैं। अब जैनिज्म को इससे यहाँ पे देखिए ऊपर मैंने जैनिज्म का कॉन्सेप्ट डिस्कस किया, तो, उम, इसको और जैनिज्म को आप एक बार कंपेयर कर लीजिए। अब बुद्ध ने क्या कहा, गॉड की एग्जिस्टेंस को डिनाई करा, क्या जैनिज्म ने गॉड की एग्जिस्टेंस को डिनाई किया या नहीं किया, कमेंट में बताइए, क्योंकि मैं ऊपर डिस्कस कर चुका हूँ। क्या सोल की एग्जिस्टेंस की बात बुद्धा ने करी या नहीं करी, कमेंट करके ज़रूर बताना है। और इन्हीं कमेंट्स में से हम फीचर्ड एक आदमी को चुनेंगे जिसे हम यूपीएससी की बुक्स जो हैं वो फ्री में गिव अवे देंगे हम लोग। तो गिव अवे जो है वो उन्हीं सीरियस एस्पायरेंट्स के लिए रहेगा जो लगातार जो है इन क्वेश्चंस के आंसर भी कमेंट में प्रीमियर के द्वारा हम कर रहे हैं। अब देखिए बुद्ध की टीचिंग के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। चार नोबल ट्रूथ के बारे में बुद्ध बात करते हैं। पूरा जो वर्ल्ड है वो फुल ऑफ सफरिंग है। अब ये सफरिंग को कैसे हटा दो, तो बुद्ध साहब आते हैं, बुद्ध साहब ये कहते हैं कि सफरिंग को हटाना है तो इच्छाएं त्याग दो। अब इच्छाएं कैसे त्याग करी जाएंगी, क्योंकि इच्छाएं तो जो है मेन कॉज हैं। तो बुद्ध कहते हैं कि अगर तुम डिज़ायर से जो है, डिज़ायर से अगर तुम गेट रिड हो जाते हो, मतलब डिज़ायर से फ्री हो जाते हो, सारी सफरिंग ख़त्म हो जाएगी। यानी कि इच्छा ही नहीं है जब व्यक्ति को, तो सफरिंग कहाँ से होगी। अब आज के कंटेक्स्ट में ही देख लीजिए, आदमी इसलिए नहीं परेशान है कि उसके पास कुछ नहीं है, उसके पास ये आदमी को ये परेशानी है कि मेरे पास सामने वाले से कम चीज़ें हैं। तो यानी कि डिज़ायर यहाँ पे क्या लेकर रही है, सफरिंग पैदा कर रही है, मेंटल सफरिंग। तो बुद्ध क्या कहते हैं, भैया ये डिज़ायर त्याग दो, आपकी सफरिंग अपने आप ख़त्म हो जाएगी। तो ये सफरिंग को त्यागने के लिए बुद्ध ने एट फोल्ड पाथ जो है वो बताया, वो अष्टांगिका मार्ग इसे बोलते हैं। अब साहब ये अष्टांगिका मार्ग क्या है, इसमें बुद्ध जी आते हैं, बुद्ध जी कहते हैं राइट व्यू रखो, अपना रिजॉल्व, अपना इंटेंशन सही रखो, अपनी स्पीच सही रखो, अपना कंडक्ट सही रखो, अपना रहन सहन सही रखो, अपना एफर्ट सही रखो, अपना माइंडफुलनेस पूरा सही रखो और अपना कंसंट्रेशन राइट डायरेक्शन में रखो। तो यानी कि कैसे होगा राइट व्यू, यानी सम्यक दृष्टि कैसे आएगी, ये आएगी राइट रिजॉल्व से। राइट रिजॉल्व का मतलब फॉर एग्जांपल हम यूपीएससी को यहाँ पे रखते हैं, तो हमें राइट व्यू यूपीएससी का कैसे मिलेगा, जब तक हम एक राइट रिजॉल्व नहीं लेंगे कि भैया हाँ यूपीएससी ही करना है। इसके अलावा राइट स्पीच यहाँ पे कैसे आएगी, मेंस आंसर राइटिंग से आएगी। तो उसके लिए सही बोलने का मतलब क्या है, हम ए पॉलिटिकल होके बात करेंगे, हम जब भी बात करेंगे हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई इससे ऊपर बात करेंगे, हम कंट्री की बात करेंगे, हम कॉन्स्टिट्यूशन की बात करेंगे, हम लीगल बात करेंगे, हम पूरी तरीके से जो है ऐसे बात करेंगे जैसे एक ऑफिसर जो कि गवर्नमेंट का एम्प्लॉय है वो बात करता है। अब कंडक्ट की बात आती है तो हम डिसिप्लिन लाएंगे अपने कंडक्ट में, तभी हम यूपीएससी क्वालिफाई करेंगे। लाइवलीहुड की बात करेंगे तो हमारा जो लाइवलीहुड होगा वो पूरी तरीके से बेस्ड होगा एक स्टूडेंट के ऊपर, हमारे एफर्ट्स क्या होंगे, मेंस आंसर राइटिंग, प्रीलिम्स के टेस्ट सीरीज और माइंडफुलनेस कैसे आएगी। जैसे जैसे ये ऊपर की चीज़ें होते जाएंगी तो हमारा माइंड भी उसी ओर डायरेक्ट होते जाएगा और एक कंसंट्रेशन आएगा जो हमारा मार्ग प्रशस्त करेगा towards the end of suffering, यानी कि यूपीएससी लबासना जाने का जो सफ़र है वो यहाँ से तय हो जाएगा। तो मुझे लगता है समझ में आ गया होगा, ऐसे ही समझ के चल रहे हैं तो चीज़ें क्लियर होते जाएंगी। अब बुद्धिज़्म की बात करते हैं। बुद्धिज़्म कहता है कि भैया ना गुड गॉड को हम एक्सेप्ट करेंगे ना रिजेक्ट करेंगे, भैया मध्यम मार्गी, बुद्ध में मध्यम मार्गी, ये बात याद रखना। अब इसके अलावा कहते हैं बुद्ध कि जो है कर्म के ऊपर जो है वो हर चीज़ जो है कर्म के ऊपर है। हिंदी में एक मुहावरा है, कलयुग है बस कर्म आधारा, सुमिर सुमिर नर हो वहीं पारा। तो कर्म की फिलॉसफी के ऊपर जो है आपको एम्फेसिस ले करना है, और कर्म अगर आपके अच्छे होंगे तो डेफिनेटली जो है आपको जो है नेक्स्ट जन्म में, तो क्योंकि बुद्धिज़्म जो है उसमें बात की जाती है रिबर्थ की तो है बात की जाती है, क्योंकि बुद्ध की जातक स्टोरी जो है उसमें खुद बुद्ध की अराउंड 576 जो है प्रीवियस बर्थ के बारे में बताया गया कि बुद्ध ने कैसे कैसे जो है रिबर्थ ली। तो ये ये भी बात करते हैं कि सोल जो है वो एग्जिस्ट नहीं करती है। इसके अलावा देखिए अहिंसा के ऊपर जो है बात करते हैं और जो है सभी लिविंग क्रिएचर में जो है वो बात की गई है कि उनको जो है हमें लव और अफेक्शन से देखना चाहिए। अब बुद्धिज़्म और जैनिज़्म में थोड़ा सा ये है कि बुद्धिज़्म से थोड़ा सा हार से जब हो जाता है तो जैनिज़्म हो जाता है। जैनिज़्म में क्या होता है, जैनिज़्म में तो साहब यही कहते हैं कि अगर एक कीड़ा भी है, एक नॉन लिविंग एक लकड़ी भी है तो उसमें भी जान है, तो जान है तो मतलब उसको बिल्कुल टच नहीं करना है। इसीलिए जो जैन है they are prohibited from agriculture. तो आगे बढ़ते हैं, जैनिज़्म के नीचे बात करेंगे, ऊपर भी बात कर चुके हैं। तो consider the following statement regarding statue of Gommateshwara. तो ये ग्रेनाइट स्टैच्यू है लॉर्ड महावीर का। दूसरा statement, it is the tallest monolithic free standing structure. तीसरा, it was commissioned by Kamudaraya prime minister of Ganga king of Mysore. तो देखिए वन स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट हो जाता है क्योंकि लॉर्ड महावीर का स्टैच्यू तो नहीं है ना। तो क्या है आइए जानते हैं। अब देखिए कर्नाटका जो है वो जैन श्राइन्स के लिए बिल्कुल फेमस है और यहाँ पे क्या है सवर्ण बेलागोला जो कि फेमस स्टैचू है गोमतेश्वर में वो पाया गया। अब साहब ये कहाँ से आया और क्या हुआ, तो इसमें जब भी बात होती है तो ये ग्रेनाइट स्टैचू है किसका, लॉर्ड बाहुबली का। भाई साहब यहाँ पे था तो लॉर्ड बाहुबली का और साहब कह रहे हैं कि जो है वो है वो लॉर्ड महावीर का है, तो स्टेटमेंट ऑटोमेटिकली इनकरेक्ट हो गया, इनकरेक्ट हो गया। और क्योंकि जो है ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है तो इसके बेसिक फैक्ट आपको पता होने चाहिए, तभी आप इसको करेक्ट और इनकरेक्ट कर सकते हैं। दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पे फैक्ट ये आप साथ साथ में शॉर्ट नोट्स जो है बनाते चलिएगा। तो वर्ल्ड का tallest monolithic free standing structure है, तो स्टेटमेंट वन तो वैसे गलत हो गया। दूसरी बात की कमीशन किया था इसे किसने, कमुंदरया जो कि जनरल इन चीफ था, prime minister of Ganga king of Mysore. तो आइए आगे बढ़ते हैं, आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए साहब, बात कर रहे हैं ये ये कह रहे हैं एनसीपीसीआर क्या है। तो एनसीपीसीआर की बात कर रहे हैं तो एनसीपीसीआर को इन्होंने कह दिया कि ये स्टैट्यूटरी बॉडी है जो एग्जीक्यूटिव रिजोल्यूशन से पास हुई है। मतलब यहाँ पे कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट देके कि ये नॉन स्टैट्यूटरी बॉडी है जो सेट की गई एग्जीक्यूटिव रिजोल्यूशन से। तो अब ये बताइए कि एग्जीक्यूटिव बॉडी क्या होती है और एग्जीक्यूटिव रिजोल्यूशन क्या होता है, इसको कमेंट सेक्शन में बताइए। और फीचर्ड कमेंट को मैंने पहले ही बता दिया कि गिव अवे मिलेगा, और ये बिल्कुल हम लोग ऑनेस्टली बोल रहे हैं, गिव अवे हम लोग शुरू कर रहे हैं तो we will definitely work on it. अब चेयरमैन की यहाँ पे बात की गई है, चेयरमैन और मेंबर जो हैं वो किसके द्वारा अपॉइंट होते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। तो क्या होते हैं कमेंट करके बताइए, आगे मैं एक्सप्लेन करूँगा कैसे होते हैं क्या होते हैं। इसके अलावा एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल जो होता है ministry of women and child development के पास होता है। तो ये स्टेटमेंट तो करेक्ट है, मगर क्यों है ये जान लेते हैं।
अब देखिए बात जब भी आएगी एनसीपीसीआर की तो एक बात याद रखिएगा कि एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जो कि सेटअप होती है एनसीपीसीआर एक्ट दिसंबर 2005 में, यानी कि एनसीपीसीआर एक्ट 2005 से स्टैट्यूटरी बॉडी एनेक्ट होती है जिसका नाम है एनसीपीसीआर। तो 2005 एनसीपीसीआर एक्ट से आती है एनसीपीसीआर। तो ये एनसीपीसीआर में क्या होता है, ये, ये जो है ministry of women and child development MCWD के अंतर्गत ये आती है। ये क्या काम करती है, इसका मैंडेट है सारे laws, policy, programme, administrative mechanism for the welfare of children perspective. तो ये कैसे होता है, देखिए अब डेफिनेशन की जो चाइल्ड की डेफिनेशन है इनके अकॉर्डिंग ये है कि जो भैया 18 साल से कम है वो सभी चाइल्ड हैं और उनके राइट को प्रोटेक्ट करना किसके मैंडेट में है, वो एनसीपीसीआर का मैंडेट है। अब इसके कंपोजिशन की जब हम बात करते हैं, एक चेयरपर्सन होता है, छः मेंबर होते हैं जिसमें से दो वुमेन होनी ही चाहिए। अब यहाँ पे ये यूपीएससी क्या करेगी इस जगह पे, यहाँ पे तीन वुमेन आउट ऑफ सिक्स जो है वो वुमेन होनी चाहिए, या फिर फोर होनी, टू वुमेन होनी चाहिए और टू एस टी एस सी और दो जो होनी चाहिए किसी अदर उसके होने चाहिए। ऐसा स्टेटमेंट यूपीएससी यहाँ पे ट्रिक खेल देगी। इसके अलावा देखिए जब भी बात करेंगे तो सेंट्रल गवर्नमेंट जो है इसे तीन साल के लिए अपॉइंट करती है। इसके अलावा maximum age to serve the commission is sixty five and sixty जो है एज जो है तक वो सर्व कर सकता है। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन्थ क्वेश्चन, चरवाक स्कूल के बारे में यहाँ पे क्वेश्चन आ गया। चरवाक फिलोसफी क्या कहती है, खाओ पियो तब तक पियो जब तक जियो। तो ये चरवाक फिलोसफी ये मैंने बना दिया था ताकि मेरे को चीज़ें याद रह सके। तो मेन जो है यहाँ पे सेंटर ऑफ ऑल एक्टिविटी और उसने एंजॉय करना चाहिए, बिल्कुल सही बात है, चरवाक साहब यही कहते हैं। कपिला ने फाउंडेशन लिया कि बिल्कुल गलत हो गया साहब, कैसे गलत हुआ आगे जानेंगे कौन है इसके फाउंडर, अगर पता है किसी को कमेंट कर दो नीचे। तो आगे जानते हैं, it argued that complete disregard from the world beyond it was inhabited. हाँ, हाँ, क्योंकि बात की गई है यहाँ पे जो मैन है वो सेंटर ऑफ ऑल एक्टिविटी है, तो साहब जब मैन ही सेंटर ऑफ ऑल एक्टिविटी है तो दूसरा वर्ल्ड कहाँ से होगा, तो दूसरा वर्ल्ड नहीं होगा तो ऑटोमेटिकली चीज़ें सही हो गई। तो आइए जान लेते हैं किसने फाउंड किया, क्या फाउंड किया और कैसे फाउंड किया। तो बृहा बृहस्पति जो है इसको फाउंड करते हैं चरवाक फिलोसफी को, और सबसे पहला जो स्कूल है वो यही माना जाता है कि खाओ पियो तब तक पियो जब तक जियो। तो अब यहाँ पे जो है लोकायत की जब भी बात की जाएगी तो लोकायत देखिए, लोकायत की जब भी बात की जाएगी या चरवाक की जब भी बात की जाएगी, लोक आयत, लोकायत का मतलब क्या है, लोक प्लस आयत, तो लोक आयत हैं, लोक आयत हैं यानी कि लोक जो इस लोक में है उसी की बात हो रही है यहाँ पर, तो इसी की बात हो रही है। तो यहाँ पे यह कहा जाता है कि कोई दूसरा वर्ल्ड है ही नहीं, लोक आयत यानी कि यही लोक है, बाकी कोई लोक ही नहीं है, परलोक है ही नहीं, यही लोक है जो है, बाकी परलोक की जो बात की जाती है हिंदुइज्म में वो है ही नहीं। तो इसकी जो मेन फीचर्स हैं वो क्या हैं कि जैसे प्रीस्टली क्लास है या गॉड ऑन अर्थ हैं, तो जिन्हें रिप्रेजेंटेटिव ऑफ गॉड कहा जाता है प्रीस्टली क्लास को, तो वो कुछ नहीं करते हैं, वो आपको भ्रमित करते हैं और दक्षिणा लेने के लिए वो उनका अल्टीमेट एम ये होता है कि आपसे दक्षिणा निकाली जाए। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये चार्वाक फिलोसफी के लिए कि ज़्यादा से ज़्यादा पैसा निकालो, ये पंडित की जो है धारणा रहती है। तो आप क्या करें, आप जो है इसको टोटली डिनाई करते हुए आपकी लाइफ को एंजॉय करें, क्योंकि ये लाइफ आपको दोबारा नहीं मिलने वाली और कोई दूसरा जन्म आपको नहीं मिलने वाला है। तो जब तक जियो खाओ पियो मस्त रहो, तो ये याद रख लीजिए ऐसे, जब तक जियो चार्वाक और लोकायत, जब तक जियो खाओ पियो मस्त रहो। तो आप दसवें क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। दसवें क्वेश्चन में बात की गई है which of the following are causes of decline of Buddhism. Revival of Brahmanism and rise of Bhagavatism बिल्कुल सही है। Buddhism began to adopt Sanskrit language and language of elite, ये भी बिल्कुल सही है। और प्रैक्टिस ऑफ आइडियल वर्शिप यहाँ पे बात की गई है। अब देखिए यहाँ पे दसवां क्वेश्चन जो है बुद्धिज्म के डिक्लाइन के कारण की बात करता है। अब बुद्धिज्म का डिक्लाइन कैसे कैसे हुआ, देखिए बुद्धिज्म पहले क्या कहा क्या है, यूपीएससी ने मेंस में क्वेश्चन भी पूछा था, it was a revolution against the Brahmanical act, और वहाँ पे संस्कृत का जो बोलबाला था उसके खिलाफ एक स्ट्राइक थी। यहाँ पे Prakrit language the language of common जो है बुद्धिज्म के उसमें जो है लागू होती थी। बट धीरे धीरे बुद्धिज्म में क्या हुआ, वो भी सोशल ट्रेड जिनके खिलाफ जो है उसने शुरू की थी लड़ाई, तो उनमें खुद ही इन्वॉल्व हो गया। फॉर एग्जाम्पल रिसेंट एग्जाम्पल लेते हैं, कोई आम आदमी पार्टी वाला देख रहा हो तो बुरा मत मानना, बट आम आदमी पार्टी का जो उदय हुआ था बेसिकली वो क्या था, एक पॉलिटिकल रिवॉल्यूशन लाने के लिए पूरी कंट्री में करप्शन के खिलाफ। बट देखिए अल्टीमेटली हुआ क्या, उन्हीं के मंत्री उन्हीं के विधायक जो हैं आज करप्ट पाए जा रहे हैं, कई सस्पेंड भी हो गए। तो शुरुआत किससे हुई थी, शुरुआत तो एक नेक एम से हुई थी ना, बट क्योंकि सोशल ईवल इतने ज़्यादा थे, उनकी सोच अच्छी थी, बट सोशल ईवल सोसाइटी इतनी ईवल थी, यानी कि जैसे कहा जाता है you are the average of five person you spend most time with, मतलब कि आप उन पांच लोगों का एवरेज हैं जिनके साथ आप सबसे ज़्यादा समय बिताते हैं। तो यहाँ पे देखिए बुद्धिज़्म ने समय बिताया सब गंदे लोगों के बीच में, तो उनमें भी जो है ये आ गई कि साहब संस्कृत इलाइट लैंग्वेज है तो संस्कृत को अडॉप्ट करेंगे। दूसरी बात, क्योंकि ब्राह्मणिज्म दोबारा से रिवाइव हो गया, ब्राह्मणों ने कहा कि भैया बुद्धिज़्म कैसे ऊपर हो गया, बुद्धिज़्म के खिलाफ एक रिवोल्ट ब्राह्मणिज्म ने शुरू किया। और आइडल वर्शिप जो शुरुआत में बुद्ध ने डिनाई करी, इन्होंने क्या किया साहब ने कि बुद्धिज़्म बुद्ध को ही प्रतिमा के रूप में, जिसने खुद कभी ये नहीं कहा कि मुझे पूजो, तो उसको जो है ये आइडल वर्शिप ये लोग करने लग गए। तो अब इसका जस्टिफिकेशन आप लोग देख लीजिए, जस्टिफिकेशन मैंने थोड़ा बहुत बता दिया है, बाकी स्क्रीन पे आप लोग भी देख लीजिए कि संस्कृत लाइट लैंग्वेज हो गई, आइडल वर्शिप शुरू हो गई और ऑफरिंग देना शुरू कर दिया। और जो यहाँ के जो थे मॉन्क थे, उन्होंने भी जो ब्राह्मणों के जो प्रीस्टली क्लास थी उसकी पोजीशन, ब्राह्मणिज्म की जो पोजीशन प्रीस्ट की थी वो बुद्धिज़्म में एक्वायर कर ली। तो यहाँ पे जो है इसकी भी बात की गई है। महायान हीनयान बुद्धिज्म जो है वो कैसे मर्ज हुए, वो वो भी एक कॉन्सेप्ट है, वो क्या है वो आप कमेंट में बताइए, गिव अवे आपके लिए तैयार है। अब बात करते हैं, देखिए आर्किटेक्चर का ये क्वेश्चन है, तो यहाँ पे बात की गई है चैत्य जो थे रेसिडेंशियल हॉल थे बुद्धिस्ट और जैनिज्म मॉन्क के। तो क्या चैत्य आपके रेसिडेंशियल होंगे या फिर विहार होंगे? विहार का मतलब ही रहना हो गया, तो भैया विहार होंगे। तो देखिए ये गलत हो गया, और चैत्य रेसिडेंशियल हॉल नहीं थे, चैत्य क्या थे आगे जानते हैं। देखिए केव कट आर्ट आर्किटेक्चर की जब भी बात होगी मौर्यन आर्ट आर्ट में, तो दो चीज़ों की बात हमेशा आएगी, चैत्य और विहार की। तो चैत्य क्या थे? ये थे quadrangular chamber with flat roofs, जिन्हें कि प्रेयर हॉल की तरह यूज किया जाता था। वहीं जब बात की जाएगी आपके रेसिडेंशियल हॉल की, तो वो विहार थे, यानी कि जो मॉन्क्स थे वो कहाँ रुकते थे, वो विहाराज में रुकते थे। तो आपके दोनों ही ऑप्शन जो हैं वो गलत हो जाते हैं। अब आगे बात करते हैं, श्रीशैलम टाइगर रिजर्व की बात की जाती है। अब देखिए टाइगर रिजर्व के बारे में बात जहाँ जो की गई है, मैं टाइगर रिजर्व का एक जो है पूरा एक चार्ट जो है आप लोगों के लिए शेयर कर दूंगा, आप लोग उसे ज़रूर देख लें, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा आपके प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से। तो देखिए यहाँ पे बात हो रही है नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व की। तो क्या ये स्प्रेड होता है आंध्र रीजन और तेलंगाना में? बिल्कुल होता है। कहाँ होता है अभी मैं आपको दिखाऊंगा। कृष्णा रिवर इसको क्या काटती है विद द रिजर्व. तो कोई भी अगर टाइगर रिजर्व की जब भी बात करें, दो चीज़ें आपको याद रखनी है कि सबसे पहला कि कोई रिवर तो उससे पास नहीं हो रही है, या वो अभी हाल ही में किसी स्पीसीज़ की वजह से न्यूज़ में तो नहीं है, कौन कौन से एरिया उसके अंदर आते हैं और कौन कौन सी स्पीसीज़ भी यूपीएससी पूछती है। तो ये चार पांच चीज़ें आप हमेशा याद रख लीजिए किसी भी टाइगर रिजर्व या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या नेचुरल पार्क के बारे में आप जब भी पढ़ लें। तो नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व ये कहाँ पर है? ये आंध्र प्रदेश तेलंगाना की जो है डिस्ट्रिक्ट्स में है, नालमल नालमल्ला हिल्स के अराउंड जो कृष्णा रिवर है इसे 200 मीटर तक काटती है पूरे रिजर्व को। तो आप इसको ये पॉइंट्स जो है आप शॉर्ट फॉर्म में तीन पॉइंट आप लिख लीजिए कि स्प्रेड कहाँ कहाँ करता है, कौन सी रिवर काटती है और कौन सा हिल इसके अंदर आता है। अब नेक्स्ट स्टेटमेंट पे आते हैं। With consider the following statement. First film taking award Alam Ara which was produced by Dada Sal Dada Saheb Phalke. अब सेकंड क्या है, enforcement of the censorship lies with the central government. तीसरा है all films dubbed from one language to other get a fresh film certificate. तो साथ मतलब जो डबिंग वाली हिंदी डब्ड मूवीज़ देखते हैं या इंग्लिश टू हिंदी डब्ड देखते हैं, तो क्या उनको सेंसर बोर्ड से सर्टिफिकेट लेना पड़ता है? तो साथ जान लेते हैं, ये कहते हैं हाँ भैया लेना पड़ता है। अब क्यों लेना पड़ता है? थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाता है। तो क्या होता है आइए जानते हैं। सबसे पहले बात करते हैं First film taking award Alam Ara की, ये, ये किसके द्वारा प्रोड्यूस किया गया था? ये इंपीरियल, इंपीरियल फिल्म कंपनी के द्वारा प्रोड्यूस किया गया था, अरसाद ईरानी के द्वारा। ये, और इसको पहली बार स्क्रीन कहाँ पे किया गया? मैजेस्टिक सिनेमा इन बॉम्बे 1931। तो पहला स्टेटमेंट बिल्कुल गलत हो गया। इसके अलावा देखिए, कोई भी अगर फिल्म है इंडिया में, अगर कोई भी फिल्म की स्क्रीनिंग हो रही है, चाहे वो dubbed from one language to other है, इम्पोर्टेड है, कोई भी फिल्म है, तो उसके लिए आपको फ्रेश सर्टिफिकेट इंश्योर करना होगा कि वो किसी भी लैंग्वेज में उसमें ऑफेंसिव वर्ड्स जो हैं नहीं यूज हुए हैं। तो सेंसर बोर्ड का मतलब ही क्या है? काटना, काटना किन चीज़ों को काटना, जो ऑफेंसिव चीज़ें हैं उनको काट छांट के फिल्म को जो है अच्छे व्यू में जो है सोसाइटी को प्रेजेंट करना। अब देखिए, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट के सब्जेक्ट में आता है सर्टिफिकेशन, बट क्योंकि लोकल लेवल पे ही इम्प्लीमेंटेशन पॉसिबल है, क्योंकि फॉर एग्जांपल हम बात कर लेते हैं साउथ इंडिया की, तो नॉर्थ इंडिया में राम को पूजा जाता है, साउथ इंडिया में रावण का पुतला ही दहन नहीं होता है, वहाँ रावण को पूजा जाता है। तो जो चीज़ नॉर्थ इंडिया के लिए राइट है that might not be right for South India, और जो साउथ इंडिया के लिए राइट है वो नॉर्थ इंडिया के लिए राइट नहीं हो सकता। इसीलिए हम कहाँ रहते हैं, यूनिटी इन डाइवर्सिटी। कई लोग सोच रहे होंगे कि वीडियो को स्किप कर देते हैं भैया ये पढ़ लेंगे इससे ही, मगर बात यह है कि अभी अगर पढ़ेंगे साथ साथ में तो चीज़ें जो है ज़्यादा क्लियर होंगी। कैसे क्लियर होंगी? क्योंकि भैया रिवीजन चल रहा है साथ साथ में और मज़े से बिल्कुल पढ़ते हुए चल रहे हैं, तो चीज़ें जो हैं ज़्यादा क्लियर होंगी, बजाय इसके कि भैया ये स्टेटमेंट को डाउनलोड कर लो वहाँ से पढ़ लो। तो कोई जिनको पढ़ना है वो वहाँ से ही पढ़ लें, मगर जो वीडियो देख रहे हैं कंटिन्यू कीजिए, क्योंकि मज़ा आ रहा होगा और चीज़ें जो हैं कॉन्सेप्ट में क्लैरिटी लाएगा। पढ़ के तो आप लोग अभी तक पढ़ ही रहे हैं ना, आपने अभी तक बारह महीने में क्या किया, पढ़ा ही तो है। तो अब क्या कीजिए, अब क्या काम होना चाहिए, कॉन्सेप्ट में क्लैरिटी आनी चाहिए। याद कैसे होगा जब दूसरे बंदे की चार चीज़ें होती हैं, लिसनिंग, राइटिंग, रीडिंग और थिंकिंग ओवर इट। तो आप क्या कीजिए, लिसनिंग कीजिए, देखिए, सुनिए, बोलिए और लिखिएगा, चारों चीज़ें एक साथ हमारे साथ हो रही हैं तो आप उसको कंटिन्यू कीजिए। अब अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। Arrange the following temple chronologically. Lam Lakshmana temple of Khajuraho, ठीक है, Durga temple of Aihole, Avanti Vasudev temple of Bhubaneswar और विरूपाक्ष टेम्पल। तो देखिए मैंने यहाँ पे क्या आइडिया लगा था, अगर मुझे कुछ नहीं आता है तो मेरे हिसाब से जो है खजुराहो मैंने बहुत बार नाम सुना है और बहुत पुराना टेम्पल है, तो या तो ये फर्स्ट में होना चाहिए या सेकंड में होना चाहिए। तो, तो खजुराहो का टेम्पल इस टाइप से मैंने देखा। अब देखिए जब बात आएगी कि विरूपाक्ष की, तो मेरे को पता है कि विरूपाक्ष जो है वो खजुराहो से पहले था, थोड़ा थोड़ा मोटा आइडिया मुझे है, ठीक है। अब बात करते हैं दुर्गा टेंपल अहिहोल की, तो अहिहोल इंस्क्रिप्शन के बारे में तो मैंने अशोका टाइम से पढ़ते हुए आ रहा हूँ, तो अहिहोल के बारे में तो मुझे पता है कि ये सबसे पहले होगा। तब मैंने मोटे मोटे अंदाजे से क्या किया, मैंने कहा कि साहब ऐसा कोई ऑप्शन तो नहीं है जिसमें अहिहोल पहले है, तो ठीक है सी सी वाले आ गए, तो सी वाले आ गए, तो सी में देखा फिर मैंने कि क्या कोई ऐसा है जिसमें विरूपाक्ष खजुराहो से पहले, क्योंकि खजुराहो से पहले विरूपाक्ष है, तो मैंने ऐसे लगा दिया, मैंने कहा फोर। अब देखा यहाँ पे कोई और ऑप्शन तो नहीं है, तो सी ऑप्शन को मैंने करेक्ट कर दिया। कैसे कर दिया, जस्टिफिकेशन आगे जानते हैं। तो दुर्गा टेम्पल अहिहोल का क्या है, वो स्पाइडल टेम्पल है, built in five fifty A D. Lakhamana temple Khajuraho का डेडिकेटेड टू विष्णु है और 954 एडी में इसे चंदेल किंग दंगे ने बनाया है। अब देखिए, अब जो बात के श्राइन की बात आती है, भुवनेश्वर अनंत वासुदेव टेम्पल जो कि बारह ट्वेल्व सेवेंटी एट एडी में जो है बनाया जाता है, जो टोटली डेडिकेटेड है विष्णु की वर्शिप के लिए। तो यहाँ पे जो है जो है ये ये टेंपल की क्या खासियत है कि ये ऑर्नेट प्लेटफॉर्म और टेरेस पे जो है वो बनाया गया है। इसके अलावा जो विरूपाक्ष टेंपल की जब भी बात आएगी, याद रखिएगा कि यहाँ पे शिवा को लोकेश्वर के रूप में जो है डिपिक्ट किया गया है। बनाया किसने, विक्रमादित्य सेकंड ने एट सेवन फोर्टी एडी। और ये जो है इसको बनाने के लिए एक ख़ास बात है, जैसे आगरा में ताजमहल बनाने के लिए शाहजहाँ जो है सिपाहियों को पकड़ पकड़ के लाए थे, तो ये भी क्या करते हैं, कांचीपुरम जाते हैं, वहाँ से लोगों को उठा उठू के गाड़ी में ठूस ठास के ले आए। और इन्होंने क्या किया, डायरेक्ट इमिटेशन इनका जो है कैलाशनाथ जो कांचीपुरम है वहाँ पे इनका की कर दिया। अब देखिए तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाता है। तो आगे बढ़ते हैं। अब बात आ गई यहाँ पे भैया मथुरा की आर्ट की। मथुरा के पेड़े भी मशहूर है, मथुरा की आर्ट भी मशहूर है। तो भैया पेड़े तो बाद में खाएंगे, सिलेक्शन के बाद, पहले जान लेते हैं मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट की। तो मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट के बारे में यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं। Mathura school showed striking use of symbolism of images, ऐसा था क्या, था क्या बताइए कमेंट में, था तो या नहीं था तो क्यों नहीं था। अब हेलो इमेजेस की बात की गई है, ओवर हेड ऑफ बुद्धा जो डेकोरेटेड हैं विद the geometrical pattern. तो अब यहाँ पे देखिए क्या ये सही ऑप्शन है, मेरे हिसाब से तो नाम ही इतना टिपिकल दे देते हैं, तो ये ऑप्शन गलत कर देता हूँ मैं। तो ये ऑप्शन को जब एलिमिनेट करता हूँ मैं, ये एलिमिनेट हो जाता है, ये एलिमिनेट हो जाता है, ये एलिमिनेट हो जाता है। कभी भी कोशिश कीजिए जब कुछ ना आ रहा हो तो ये देखिए कि क्या ऐसा कोई ऑप्शन मौजूद है जिसको एलिमिनेट करने के बाद मेरा सीधा आंसर निकल जाता हो। अगर एलिमिनेट हो जाता हो काट के देखिए तो हाँ हो गया। तो आप उसके बाद दिमाग लगाइए कि ये, ये ऑप्शन सही है या नहीं है, बजाय इसके कि ये दो स्टेटमेंट सही हैं या गलत हैं, इस पर दिमाग पहले लगाइए कि क्या ये गलत हो सकता है, अगर गलत हो सकता है तो क्या सही हो सकता है। तो अगर ये गलत हो गया तो उसका विथ रीजन आप इसको काट दीजिए, उसके बाद ऊपर के दो सही करके ऑप्शन अपने आप सही हो गया। सबसे पहले एलिमिनेशन में ध्यान रखिए, ये सबसे बड़ी बात है यूपीएससी के एग्जाम में। मथुरा स्कूल की बात कर लेते हैं, ये फ्लरिश होता है on the bank of river Yamuna in past one to three BC. अब यहाँ पे मथुरा स्कूल में क्या था, ये सारे रिलीजन से इन्फ्लुएंस होती है, बुद्धिज़्म, हिंदुइज्म, जैनिज्म। यहाँ पे इमेज जो थी, यक्ष इमेज जो है वो ज़्यादा पॉपुलराइज हुई। इसके अलावा ये स्कूल ने सिंबलिज्म इमेजेस की तरफ ज़्यादा शो किया। यहाँ पे बहुत टाइप की पेंटिंग्स है इवॉल्व हुई, कौन कौन सी पेंटिंग्स हैं आर्ट एंड कल्चर में आपने पढ़ा होगा, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। गिव अवे अभी भी चालू हैं। तो हिंदू गॉड के बारे में यहाँ पे डिपिक्ट किया गया है एज अवयुधास। और इसके अलावा देखिए जैसे कि शिव की जब भी बात आएगी तो लिंग और मुखलिंग के रूप में डिपिक्ट करना शुरू कर दिया गया था। अब बुद्धा के लिए ये क्या करते हैं, एक हेलो बना देते हैं बुद्धा के चारों ओर, जो कि बड़ा है किससे, गांधार स्कूल ऑफ आर्ट से। इसके अलावा देखिए डेकोरेट इसको किससे किया जाता है, जेनोमेट्रिकल पैटर्न से किया जाता है। इसके अलावा देखिए बुद्ध जो है यहाँ पे दो बोधिसत्वा से जो हैं वो सराउंडेड है, कौन से, पद्मपानी जिनके हाथ में लोटस लोटस है, पद्म पानी यानी पद्म में पानी, पद्म मतलब लोटस, लोटस किसमें होगा, पानी में, ठीक है। वज्र पानी है दूसरा, जिसके हाथ में वज्र उसके हाथ में क्या है, वज्र पानी का मतलब जिसके हाथ में वज्र, वज्र किसके पास है, इंद्र के पास में। इंद्र कौन से हैं, वॉर गॉड हैं, वॉर गॉड का मतलब बिजली होगी, बिजली होगी तो वज्र पानी क्या है, थंडरबोल्ट वो करते हैं। इसके अलावा मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट में क्या है, रेड सैंडेड स्पॉटेड सैंडस्टोन की जो है यूज होता है। इसके अलावा बुद्ध को जो है डिलाइटेड मूड में यहाँ पे दिखाया गया है। इसके अलावा पूरा शेप, मुंह और सर जो है वो पूरा शेप्ड है। पद्मासना में बुद्ध को बैठाया गया है। ये कुछ फीचर्स हैं प्रोमिनेंस, प्रोमिनेंट फीचर। और प्रोटीब्रेंस जो है यानी कि पूरे सर पर जो है छुटियाँ टाइप की जो बोलते हैं, लाइंस जो बोलते हैं, वो बुद्ध के हेड में जो है यहाँ पे दिखाई गई हैं। अब सिक्सटीन तो क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। एफसीआरए की बात कर रहे हैं साहब, नीरव मोदी तो पूरा पैसा लेके देश का भाग गए। अब ये कहेंगे कि भैया अब जो फॉरेन से पैसा आएगा हम उसको रेगुलेट करेंगे, इसके लिए एफसीआरए एक्ट ये ले आते हैं। इसको इम्प्लीमेंट करने की जब भी बात आती है तो क्या ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के बारे में के द्वारा रेगुलेट होता है, होता है नहीं होता है, कमेंट करके बताइए, आगे मैं एक्सप्लेन करूँगा ही। दूसरा कि under act organisation of political nature can not accept foreign contribution. तो साहब यहाँ पे एक ही वर्ड है जिसने खराब कर दिया सारे विवाद की जड़, ये पॉलिटिकल नेचर है। तो भैया ये तो हो ही नहीं सकता कि कोई पॉलिटिकल पार्टी जो है पॉलिटिकल नेचर पे फॉरेन कंट्रीब्यूशन से पे जो है बैन लगा दे, भैया अपनी रोजी रोटी क्यों बंद करेगी सरकार, तो इसको हटा देते हैं। दूसरा ऑप्शन जो है वो कर लेते हैं।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं सिक्सटीन्थ में एफसीआरए की। तो एफसीआरए की जब बात करते हैं, क्या ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा इंप्लीमेंट होता है। दूसरी बात, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ पॉलिटिकल नेचर जो है उन पे ये रिस्ट्रिक्शन प्लेस करता है कि भैया आप अब जो है एफसीआरए में फॉरेन कंट्रीब्यूशन ना ले सकते हैं। पॉलिटिकल पार्टी और पब्लिशर को रजिस्टर जितनी भी हैं क्या वो फंड ले सकती हैं, तो ये सब जानेंगे इस वाले क्वेश्चन में। तो ऑप्शन क्या है, टू ऑप्शन इसका करेक्ट है कि जो ऑर्गेनाइजेशन पॉलिटिकल नेचर है वो साहब अब पैसा नहीं ले सकती हैं। तो जानते हैं कौन कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ले सकती हैं पैसा फॉरेन से जो आएगा, यानी कि रेमिटेंसेस जो हैं, क्या मतलब रेमिटेंस तो अलग हो गया, वो अलग कॉन्सेप्ट है, इकोनॉमी में हम लोग पढ़ेंगे। तो ये जो पैसा आ रहा है, फंडिंग हो रही है फॉरेन से, जैसे जाकिर नायक की फाउंडेशन थी उस पर बैन लगा दिया था सरकार ने ग्रीन पीस पे, तो वो पॉलिटिकल नेचर की एक फाउंडेशन थी। और ये कौन कौन सी फाउंडेशन पे काम करेगा ये एफ सी आर ए, ये सभी जितनों में पैसा आएगा, बाहर का पैसा अगर आप भारत में लाएंगे तो साहब मोदी जी कह रहे हैं हम ना छोड़ेंगे आपको, आपको एफ सी आर ए में लपेट लेंगे। तो अब ये एफ सी आर ए क्या है जानते हैं। एफ सी आर ए में क्या होता है, कोई भी अगर ऑर्गेनाइजेशन वॉलेंट्री फंडिंग की जब भी बात आती है इंडिया में तो वो एफ सी आर ए एक्ट में अपने आप आ जाती है और इसको रेगुलेट करने वाली नोडल मिनिस्ट्री है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर। तो ये एक्ट में क्या होता है, ऑर्गेनाइजेशन को अपने आप को रजिस्टर करना होता है हर पाँच साल में। इसके अलावा एफ सी आर ए के नॉर्म्स के अकॉर्डिंग एन जी ओ जिनको प्रायर परमिशन है एफ सी आर ए की के लिए, तो उनको अब अपनी फॉरेन कंट्रीब्यूशन जितना भी उनके पास आया है या जितना भी उन्होंने खर्च किया है वो रेगुलर बेसिस पे ट्राई मंथ थ्राई मंथली बेसिस यानी तीन महीने में जो है उन्हें जो है ये सबमिट करना होगा एफ सी आर ए की वेबसाइट पे। इसके अलावा देखिए एन जी ओ को जो है अपने एनुअल रिटर्न्स की जो हार्ड कॉपी है वो अब डिस्पेंस करनी पड़ेगी। इसके अलावा ऑनलाइन रिटर्न्स भी जो है वो आप फाइल कर सकते हैं और जो ऑनलाइन रिटर्न है वो क्वार्टरली बेसिस पे जो है एन जी ओ की वेबसाइट पे जो है डिस्प्ले होते रहना चाहिए और एफ सी आर ए की वेबसाइट में भी जो है होम मिनिस्ट्री द्वारा वो on tri monthly basis on annual basis जो है वो अपडेट किया जाते रहेगा। इसके अलावा अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कि कौन-कौन भैया ले सकता है, कौन-कौन नहीं ले सकता है। जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन है cultural, economic, educational, religious, social programme जितनी कंडक्ट करा रही हैं वो सभी पैसा ले सकती हैं फॉरेन से। इसके अलावा देखिए कौन नहीं ले सकता है, यहाँ पे बात आएगी अगर मैं चुनाव लड़ रहा हूँ, बाहर से आ रहा हूँ, मैं चुन-, चुनाव लड़ते लड़ते इलेक्शन कैंडिडेट पैसा नहीं ले सकता भैया, नहीं तो फिर ऐसा करेंगे चाइना वाले जो हैं सारा भारत को फंडिंग करके सारे अपने एमएलए सारे अपने एमपी बनवा देंगे और फिर भैया चाइना भारत में प्रॉक्सी रूल हो जाएगा। आपको प्रॉक्सी रूल की अगर बात याद हो, अगर आपने एन सी ई आर टी पढ़ी होगी तो ancient India sorry modern India में जो है ये कॉन्सेप्ट आता है प्रॉक्सी रूल का, कि राजा डिफेक्टो रूलर उसको बोलते हैं। तो डिफेक्टो रूलर वाला कॉन्सेप्ट कौन से उसमें आता है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। तो अब यहाँ पे देखिए कोई भी एम एल ए एम पी जो है भैया पैसा नहीं ले सकता, पॉलिटिकल पार्टी का ऑफिस बियरर कोई भी पैसा बाहर से नहीं ले सकता। इसके अलावा देखिए ऑर्गेनाइजेशन अगर पॉलिटिकल नेचर की है तो वो पैसा बिल्कुल नहीं ले सकता बाहर से। करस्पॉन्डेंट है, कम्युनिस्ट है, कार्टूनिस्ट है, एडिटर है, ओनर है, प्रिंटर है, पब्लिशर है कोई भी न्यूज़पेपर का, तो साहब अगर ऐसा जो होने लग गया कि कार्टूनिस्ट या कोई भी पेपर वाला पैसा लेने लग गया तो ऐसा होगा चाइना वाले बैठेंगे चाइना में, वहाँ से फंडिंग करेंगे और भारत में ही भारत के खिलाफ छपवा के भैया यूएन में जाके दिखा देंगे। जैसे कि हुआ भी था ये जब कुलभूषण जाधव का केस हुआ तो साहब यहाँ के इंडियन जर्नलिस्ट की कुछ वीडियोज़ और कुछ क्लिपिंग्स लेके पाकिस्तान कोर्ट करता है कि भैया ये तो इंडिया वाले कह रहे हैं कि ये रॉ का एजेंट है, हम थोड़ी कह रहे हैं। तो ये चीज़ें थोड़ा सा मैटर कर जाती हैं वहाँ पर। तो ये थोड़ा हंसते हंसते पढ़ेंगे चीज़ें तो याद रहेंगी। अब जज की बात होती है, सर्वेंट होता है, एम्प्लॉय होता है, कॉर्पोरेशन का कोई भी आदमी है, तो ये यही अब बाहर से पैसा लेने लग जाएंगे तो भारत सरकार की इनको ज़रूरत ही क्या है। ये, ये जो है सी आई ए के एजेंट बन जाएंगे, अमेरिकन खुफिया एजेंसी के, क्यों भारत में रहेंगे। अब एसोसिएशन है, कंपनी है, कोई प्रोडक्शन, ब्रॉडकास्ट, ऑडियो, न्यूज़ या ऐसी कोई भी एजेंसी है तो भैया वो भी पैसा नहीं ले सकते। क्यों नहीं ले सकते, बता दिया क्यों नहीं ले सकते।
अब कोई भी इंडिविजुअल है, एसोसिएशन है, स्पेशली जिनको सेंट्रल गवर्नमेंट ने प्रोहिबिट किया है, वो भी भैया पैसा नहीं ले सकते, ठीक है नहीं। तो ये सब चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी है, ऐसे ही हंसते हंसते याद करा भी दी है मैंने। अब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है रजिस्ट्रेशन के जब हम बात करते हैं तो सोसाइटी एक्ट रजिस्ट्रेशन एक्ट 1863 के अंतर्गत और इंडियन ट्रस्ट एक्ट 1882 या फिर सेक्शन 8 ऑफ कंपनी एक्ट, इन तीन एक्ट्स के अंदर सोसाइटी ट्रस्ट और कंपनी एक्ट तीनों में से एक के अंदर उसको जो है रजिस्टर होना चाहिए, तीन साल का उनको एक्सपीरियंस होना चाहिए, दस लाख तक का उन्होंने एक्सपेंस किया होना चाहिए और अभी तक उन्होंने अपने एरिया में जो है सोसाइटी के बेनिफिट के लिए रीजनेबल काम किया होना चाहिए। अब बात कर लेते हैं भैया सर्कस के मदारियों का एक क्वेश्चन आ गया है कि which of the following question regarding Indian circus is true. Great Indian Circus was first modern circus formed by Vishnugupta Chatre. तो ये ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। विष्णुगुप्त विष्णुपंत चाटरे कौन थे आगे जानेंगे और क्यों लेकर ही थी, कैसे लेकर ही थी वो भी जानेंगे। Government of India enforce ban on wild animal for purpose of entertainment of circus. भैया बिल्कुल भैया, हाथी को नचाओगे तो कौन सा भारत सरकार छोड़ेगी, शेर चीते को आप डंडा मार के भगाओगे या बच्चे को रस्सी पे चलवाओगे तो भारत सरकार चुप रहने वाली नहीं है। एन सी पी सी आर है और भी चीज़ें हैं, तो आपको छोड़ेंगे नहीं। तो सी ऑप्शन बहुत वन एंड टू करेक्ट हो जाते हैं। कैसे होते हैं ये जान लेते हैं। तो ग्रेट इंडियन सर्कस की जब बात आती है, ये शुरू किया जाता है विष्णुपंत के चाटरे के द्वारा, जो कि एक सिंगर थे in the patronage of Raja Kurduwadi, जो कि खुद जो थे छतरे के मास्टर की तरह जो है वो काम किया करते थे। अब जो फर्स्ट जो इसकी परफॉर्मेंस होती है वो मार्च ट्वेंटी एटीन एटी में होती है, जो पूरा Europe including the Ceylon, South East Asia सभी जगह इसकी प्रोमिनेंस हो जाती है। और इसी अप्रिसिएशन के बाद जो है नॉर्थ अमेरिका का एक टूर भी किया जाता है इनके द्वारा, बट वो फेल हो जाता है क्योंकि वहाँ पे इसका जो है साइज़, मतलब इस मार्केट का जो बात होती है सर्कस की, तो उसका उतना स्कोप नहीं था। अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या करती है, 1997 में जो है एक एक्ट लाती है कि भैया अगर पब्लिक के अटेंशन के लिए अगर आप बच्चे को रस्सी पे चला रहे हो और या फिर हाथी को परेशान कर रहे हो तो भैया सारे एक्टों के अंदर हम डालेंगे आपको जेल के अंदर। तो भारत सरकार ने वाइल्ड एनिमल या फिर बच्चों के ऊपर कोई भी ऐसे एक्सपेरिमेंट करके पब्लिक अटेंशन गेन करने की आप बात कर रहे हैं तो आपके ऊपर लीगल एक्शन लिया जाएगा, इंडिया आपको बिल्कुल नहीं छोड़ेगा। अब देखिए बुद्ध साहब आ गए यहाँ फिर से। बुद्ध साहब ने कहा कि भैया मेरे से पहले वाले कौन है और मेरे बाद वाले कौन है, तो यहाँ प्रीडिसेसर ऑफ बुद्धा कौन थे, इस ये क्वेश्चन है। तो कश्यपा बुद्धा जो है बुद्ध के प्रीडिसेसर थे और मैत्रेय जो है आने वाले बुद्ध हैं, जो अब जन्म लेंगे, शायद क्या पता ले लिया हो या फिर लेंगे, कोई जैन बुद्ध देख रहा हो तो प्लीज माइंड मत करना। तो आगे कौन आएंगे, वो आएंगे मैत्रेय। आप जान लेते हैं इसके बारे में। तो महापरिनिर्वाण जो है बुद्ध का कुशीनगर में जो है मल्ल महाजनपद में यूपी के जो है एट द एज ऑफ 80, यानी कि बुद्ध जो है at the age of 80 he passed away, जिसे बुद्ध की टर्मिनोलॉजी में कहा जाता है महापरिनिर्वाण। तो वो उनका जो मेजोरिटी पार्ट था वो कहाँ पे होता है, बिंबिसार और अजातशत्रु के टाइम में होता है, चाणक्य डायनेस्टी के। तो बुद्ध जो है वो अलग-अलग टेक्स्ट में जो है अलग-अलग नामों से भी जाने जाते हैं। तथागत कहा जाता है, शाक्य मुनि भी इन्हें कहा जाता है। तो बुद्ध के जो प्रीडिसेसर थे वो थे कश्यपा बुद्ध, उसके बाद फिर बुद्ध आए, फिर मैत्रेय आया। के बी एम, के बी एम से याद कर लीजिए कश्यपा बुद्ध मैत्रेय, आप समझ गए ना, के बी एम से याद कर लीजिए बुद्ध कश्यपा बुद्ध मैत्रेय, ये तीन जो हैं वो है। और ये यूपीएससी का भी क्वेश्चन था, इससे पहले आ चुका है, तो ये क्वेश्चन रिपीट होने के चांसेस बहुत कम है। मगर जो बेसिक कॉन्सेप्ट है उसको आपको पढ़ लेना है, ऊपर के दो ये कॉन्सेप्ट भी याद रख लेना है, कौन कौन से, कि उन्हें तथागत भी कहा गया है, शाक्य मुनि भी उन्हें कहा गया है, क्या पता यही क्वेश्चन यूपीएससी पूछ ले। अब उन्नीसवें क्वेश्चन में देखिए, consider the following statement regarding Khajuraho school of architecture की बात की गई है। In these temples only exterior walls were lavishly decorated in the carvings. दूसरा temples were made of sandstone. तीसरा है भैया ये कहते हैं temple belong to Hindu as well as Jain religion. अब देखिए कौन सा सही है, तो यहाँ पे टू एंड थ्री करेक्ट हो जाता है। कैसे? अब खजुराहो स्कूल की बात करते हैं, मथुरा तो बहुत फेमस था भैया पीड़ा के लिए, अब खजुराहो को जान लेते हैं क्यों फे-, फेमस था। तो देखिए सेंट्रल इंडिया में क्या होता है, सब चंदेल राजा आ जाते हैं। चंदेल राजा ये करते हैं एक different style of temple making जो है वो लेके आते हैं। अब इसके फीचर क्या क्या होते हैं, अब ये पहला फीचर तो इसका ये हो गया कि ये लेविशली डेकोरेटेड होते हैं, तो आ, और इसमें कार्विंग्स भी होती हैं, तो स्टेटमेंट वन तो अपने आप इनकरेक्ट हो गया। दूसरी बात क्या हो जाती है, दूसरी बात ये हो जाती है कि स्कल्पचर्स जो थे वो जनरली एरोटिक इन नेचर थे, उनमें जो है इंस्पिरेशन इनका कहाँ से आया था, वत्स ज्ञान कामसूत्र से जो है ये जो है चीज़ें लेके आते हैं और यहाँ पे इम्प्लीमेंट करते हैं। इनके जो स्क्रिप्चर्स होते हैं, जो टेम्पल जो होते हैं वो सैंडस्टोन से बने होते हैं। इनमें तीन चेम्बर्स होते हैं, गर्भगृह, मंडप और अर्धमंडप, ये तीन चीज़ें होती हैं। इसके अलावा देखिए गर्भगृह को जाने के लिए जो है एक टनल टाइप की भी होती थी, मतलब एक गेटवे टाइप का, एक वर्टिब्यूलर एंट्रेंस उसे हम बोल सकते हैं, जिसे गर्भगृह के लिए अंतराल कहा जाता था। जो मतलब गर्भगृह और मंडप के बीच का जो चीज़ है उसको क्या बोला गया, अंतराल बोला गया। अब देखिए ये जो टेंपल होते थे जनरली नॉर्थ और ईस्ट फेसिंग होते थे, और ये बनाए किसमें गए, ये पंचायतन स्टाइल में बनाए गए। और इसके जो सब्सिडरी श्राइन थे जिन्हें रेखा प्रसाद शिखरा भी कहा गया है, वो कुछ कुछ इंप्रेशन देते हैं माउंटेन रेंज का। इसके अलावा देखिए जो टेंपल बिल्ट किए गए हैं उनके लिए जो है हाईली एलिवेटेड पोर्शन जो है वो यूज़ किया गया है इन द जैन रिलीजन। तो आइए आगे बढ़ते हैं, बीसवें क्वेश्चन पे हम लोग आ जाते हैं। भैया राफेल जेट के ऊपर बहुत कंट्रोवर्सी है, तो साहब इसके बारे में थोड़ा सा क्वेश्चन एक यहाँ पे इनसाइट वालों ने दे दिया है। राफेल फाइटर जेट क्या है, single engine multi role combat aircraft है। ये स्कैल्प है, air to ground cruise missile range over 300 kilometre, aircraft fitted with an on board oxygen generating system. तो यहाँ पे two and three option correct है। ये थोड़ा ज़्यादा टिपिकल क्वेश्चन है तो इसको सीधे सीधे जानेंगे कि, क्योंकि बिल्कुल फैक्चुअल है तो थोड़ा सा जान लेते हैं। तो राफेल क्या है, twin engine canard delta wing multi role combat aircraft designed किसके द्वारा किया गया है, डसॉल्ट एविएशन के द्वारा डिजाइन किया गया है। स्टेटमेंट वन इनकरेक्ट हो जाता है इस आधार पे। दूसरी स्टेटमेंट पे आते हैं, हर एयरक्राफ्ट में क्या क्या चीज़ें होंगी, ये स्पेसिफिकेशन थोड़ा सा देख लीजिए। इसमें चौदह स्टेशन होंगे, वेपन्स के लिए। जेट जो होंगे वो most advanced Meteor air to air A to A missile इसमें होंगी। वन नाइन्टी के जी की missile beyond visual range B V R की जो है वो हंड्रेड किलोमीटर तक ये कैरी कर सकता है। इसके अलावा इसकी टॉप स्पीड जो होगी मैक फोर के बराबर होगी। राफेल जेट जो हैं वो स्कैल्प के साथ आते हैं और air to ground cruise missile भी ये फायर कर सकते हैं around the range of 300 kilometre. इसके अलावा ये long range deep strike missile भी कैरी करते हैं, तो दूसरा स्टेटमेंट भी जो है ये करेक्ट इनकरेक्ट हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, ये कहता है कि एयरक्राफ्ट जो है onboard oxygen generating system O B G O S को जो है वो फिटेड है। इसके अलावा ये सप्रेस करता है need of liquid oxygen refilling और the ground oxygen support production. यानी कि ये क्या करता है, ऑनबोर्ड ऑक्सीजन जनरेटिंग सिस्टम का मतलब क्या है कि आप चल रहे हैं, ऑक्सीजन एटमॉस्फेयर से ही फिल्टर करके आपको दे देगा, बजाय इसके कि ऑक्सीजन के सिलेंडर जो है वहाँ पे लगाए जाएं। तो ऑप्शन थ्री जो है वो करेक्ट हो जाता है यहाँ पर। तो मुझे लगता है ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा, इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी आपने नोट कर लिए होंगे, नोट्स भी आपने प्रिपेयर कर लिए होंगे साथ साथ में। अब अगला क्वेश्चन आ जाता है, consider the following statement regarding Putul Nach. तो इंपॉर्टेंट डांसेस के ऊपर मैं एक वीडियो पूरा पूरा बना दूंगा, उसको आप लोग देख लीजिएगा, वो पर्याप्त रहेगा आपकी डांस से रिलेटेड जितने क्वेश्चंस हैं। तो एक क्वेश्चन उससे हमेशा आएगा और वो मैं पूरा तरीके से कवर करा दूंगा वो वाली वीडियो में। तो वो मैंने रिकॉर्ड कर लिया ऑलरेडी, उस पर रेंडरिंग चल रही है और वीडियो जल्दी ही अपलोड हो जाएगी, एक दो दिन में आ जाएगी। तो चैनल पे बने रहिए, जिन्होंने सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो भैया फिर बोलना ना पड़े, सब्सक्राइब कर दो यार, कुछ नहीं जाता है एक सब्सक्राइब के बटन दबाने में आपका। बट जो नॉलेज मिलेगी I think that worth more than one billion, कोई नॉलेज का तो कोई वैल्यू ही नहीं है। तो आगे बढ़ते हैं, ये क्या कहता है, पुतुल नाच क्या है, पपेट्स जो हैं इसमें जनरली क्या किए जाते हैं, made of woods without any joints. दूसरा ये कहता है ये ट्रेडिशनल रॉड पपेट्स की बात।
तीसरा the performance accompanied by musical troupe. तो यहाँ पे पहला ऑप्शन ये गलत कहते हैं, भैया मुझे नहीं पता पुतुल नाच क्या होता है। तो भैया जानते हैं ना पुतुल नाच क्या होता है, तो आगे जानते हैं। तो पुतुल नाच की जब बात होती है, पुतुल नाच क्या है, ट्रेडिशनल रॉड पपेट डांस है जो बंगाल उड़ीसा रीजन में जो है वो किया जाता है। तो इसके जो फिगर हैं वो जनरली तीन से पाँच चार फीट के ऊपर होते हैं और ड्रेस किसकी तरह किया जाता है, जात्रा की तरह इनको ड्रेस किया जाता है। तो पॉइंट नोट कर लीजिए, पुतुल डांस क्या है, ट्रेडिशनल रॉड पपेट डांस है। कहाँ होता है, बंगाल उड़ीसा आसाम रीजन में होता है। ड्रेस किसकी तरह किया जाता है, जात्रा की तरह। हाइट तीन से चार फीट होती है। इसमें जनरली तीन जॉइंट होते हैं, नेक, शोल्डर, the neck और शोल्डर पे जो है जॉइंट्स होते हैं तीन।
तो पहला ऑप्शन भी गलत हो जाता है, स्टेटमेंट वन इनकरेक्ट हो जाता है। जो पपेटर होते हैं वो पपेट्स को जो है एक रॉड जिसमें कि वेस्ट से अटैच होता है और कर्टन लगा होता है उससे पूरा कंट्रोल करते हैं और उन्हें कर्टन के बिहाइंड जो है वो मूव करते रहते हैं। तो परफॉर्मेंस जो है वो म्यूजिकल ट्रूप के द्वारा जो है कंपेन की जाती है, क्योंकि भैया दो कब तक परफॉर्म करेंगे, पीछे से गाना ना हो तो चार पांच म्यूजिशियन हारमोनियम तबला ये सब चीज़ें बजाते रहते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, बुद्धिज़्म सेक्ट की बात आ गई। महिसका का, गोकी, गोकुलिका, हेमवती का और सिद्धार्थ का, ये चारों क्या बुद्धिज़्म के वो हैं, सेक्ट हैं, बिल्कुल है। तो इसको याद कैसे करेंगे? M G S, M G H S, M G S H या फिर एम एस जी एच या फिर G S H M, G S H M, G S का होम मिनिस्टर, ऐसे याद कर लीजिए। जी एस का home minister, G S H M, G से हो गया गोकुलिका, एस से हो गया सिद्धार्थ का, एस से हो गया हेमवती का, एम से हो गया महिसका। तो G S H M, G S M H या G S H M, G S से जनरल स्टडीज़ हो गया, गोकुलिका, सिद्धार्थ का, महिसका और हेमवती का। ये मेरे साथ साथ फिर से दोहराइए, गोकुलिका, सिद्धार्थ का, महिसका का और हेमवती का। तो ये चारों ही सही हो गए। तो आइए थोड़ा सा जान लेते हैं इनके बारे में। तो अब जान लेते हैं तो बुद्धिस्ट स्कूल की जब भी बात आती है तो बुद्ध की जो ओरिजिनल बिलीफ थे वो क्या थे, वो संघा में बिलीव करते थे। बट होता क्या है कि 383 से 250 बीसी में टू पार्ट्स में जो है ये डिवाइड हो जाते हैं। पहला होता है सात्विका निकाय, जो फर्दर डिवाइड होता है महिसका का, सर्वविदाती का, संकरनातिका, श्रौतानिका और धर्मगुप्त का, वस्तिपुत्रिया, धर्मोत्रिया, बृंदनिया, ससन्निका और समित्यका। ये थोड़ा सा याद करने वाले पॉइंट है, इतना याद नहीं भी रख पाएंगे तो एक दो बार रीड कर लीजिएगा, वहाँ पे ऑप्शन और एलिमिनेशन में मदद मिलेगी कि हाँ ये मैंने पढ़ा है। महासंघिकास की बात करते हैं तो इसमें कौन कौन से सबसेक्ट डिवाइड हुए, गोकुलिका, प्रजंतेवाद, बहुस्पृतिया, एकाव्यवहारिका और चैतिका। इसके अलावा जो सबसेक्ट हैं जो और डिवाइड हुए वो स्कूल के अंदर जो हैं ऊपर के जो हैं वो नहीं आते हैं, वो है हेमवती का, राजगृह का, सिद्धार्थ का, पुब्बसेलिया, अपारिलिया और अपार अप्रभारग्रहिया। इसके अलावा जो है लेटर बुद्धिस्ट जो स्कूल थे मोस्ट, मोस्ट फेमस जो अभी प्रेजेंट में चल रहे हैं वो त्रिवार्ता है, महायान है, वज्रयान है। तो आपको ये याद रखने हैं।
तो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर है। Consider the following statement regarding वेसारा स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर, भैया मथुरा के पेड़े खा लिए, खजुराहो के मंदिर देख लिया, अब आ गया बेसार। अब भैया बेसार जी क्या कह रहे हैं ये भी जान लेते हैं। पहला कह रहे हैं कि combined the feature of Nagar school and Dravid school. दूसरा कह रहे हैं influence of Nagar style is curvilinear shikhara and square base of Vesara temple. तीसरा कह रहे हैं influence of Dravida style is seen in intricate painting and sculptures, design of Vimana and step terraced shikhara temples.
तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए बेसारा की बात करी गई है, तो यहाँ पे ऑप्शन वन टू एंड थ्री तीनों ही करेक्ट हो जाते हैं। तो वेसारा स्कूल की अगर बेसिकली बात करें तो ये स्कूल इवॉल्व होता है अराउंड कर्नाटका रीजन में। तो कर्नाटका स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर से ये बिलोंग करता है। इसको कॉन्सेप्चुलाइज करते हैं Chalukya ruler in mid seventh century, और एक कंबाइन करता है नागार और द्रविडियन स्टाइल को, और एक हाइब्रिडाइज्ड कल्चर को जो है यहाँ पर से जन्म होता है। तो यहाँ पर कुछ इसके बेसिक फीचर्स की बात करें तो विमान और मंडप को फीचर करना ये इसके बेसिक फीचर है। ओपन एम्बुलेटरी पैसेज वे, और इसके अलावा पिलर, डोरवे, सीलिंग जो थी वो डेकोरेट विथ इंट्रिकेट कार्विंग्स, ये इसके बेसिक फीचर्स थे। अब बात करें इसके तीन प्रोमिनेंट डायनेस्टी जिनमें वेसार टेम्पल बनाए गए, तो चालुक्य ऑफ बादामी और कल्याणी के समय में, राष्ट्रकूटास जैसे कि कैलाशनाथ टेम्पल एलोरा, एलोरा का है। होयसाल डायनेस्टी की अगर बात करें तो, हम्म, हेलेबिड, बेलूर टेम्पल, ये प्रोमिनेंट टेम्पल्स थे जो कि बिल्ड किए गए उस टाइम में। उसके अलावा इन्फ्लुएंस ऑफ नागर स्टाइल यहाँ पे देखिए कि ये किस रूप में दिखता है, कर्विलिनियर शिखर जो बना हुआ है, कर्व के फॉर्म में जो शिखर बना हुआ है, और स्क्वायर जो बेस है वेसारा टेम्पल का, वो सभी जो हैं, वो वेसारा टेम्पल की जो कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं उनमें आ जाता है। अब यहाँ पे अगर एग्जांपल की बात करें तो दोआ सप्पा टेम्पल दम्बल में, लदाकन टेम्पल अहियोल में, और बादामी के जो टेम्पल हैं इनके प्रोमिनेंट एग्जाम्पल्स हैं। अब पच्चीसवें क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। पच्चीसवें क्वेश्चन में ये पूछता है consider the following statement regarding new education policy. तो इसके लिए आपको न्यू एजुकेशन पॉलिसी पूरी पढ़नी पड़ेगी, बट क्योंकि क्वेश्चंस के जरिए आप सॉल्व करेंगे तो आप क्या करेंगे, एक क्वेश्चन नहीं आप सौ की जगह चार सौ टॉपिक एक दिन के कवर कर लेंगे। तो इसका पहला है it aims for universalisation of education for pre school and secondary education. दूसरा है higher education commission will be set up in single overarching body for entire higher education including medical and legal education. तो ये थोड़ा सा वो टर्म है। अब देखिए इसके
क्वेश्चन पे हम लोग आ गए हैं। ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन में बात करेंगे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के ऊपर। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है it aims for universalisation of education pre school
to secondary level with 100% of GER यानी कि gross enrolment ratio of school by 2045। और higher education commission of India will be set up as a single overarching umbrella body for entire higher education including medical and health education, including medical and legal education. यहाँ पे तीन टर्म है, हेल्थ भी आ गया, मेडिकल भी आ गया और हायर भी आ गया, तो क्या ऐसा हो सकता है? क्या ये हायर एजुकेशन पॉलिसी में पूछा गया है? तीसरा ऑप्शन पे देखिए, policy has emphasised the mother tongue, the local language and regional language as medium of instruction at least till grade 5। तो ये देखिए, ये तीनों ऑप्शंस की जब हम बात करें तो सबसे पहले हमें ये देखना है कि ऑप्शंस में हमें क्या-क्या दिए गए हैं। सबसे पहले दिया गया है 1 एंड 2, दूसरा दिया है 3 ओनली, तीसरा दिया है 1 एंड 3 ओनली और चौथा दिया गया है 2 ओनली। तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट है, यानी कि 3 ओनली करेक्ट है। तो वो कैसे है, सबसे पहले ये जानते हैं कि हायर एजुकेशन पॉलिसी में जो रिसेंट में रिलीज हुए हैं उसके कुछ की हाईलाइट्स हम लोग जान लेते हैं ताकि ये क्वेश्चन को सॉल्व करने में हमें आसानी हो जाए। तो हाल ही में एम एच आर डी ने क्या किया था, अपनी 2020 की जो रिसेंट की एजुकेशन पॉलिसी है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी, उसको जो है रिलीज़ किया है। तो इसके लिए जो है लगातार जो हमारी ministry of human resource development है उसने कोलैबोरेटिव, इंक्लूडिव, इंक्लूसिव और सभी से कंसल्टेशन के बाद जो है 2015 जनवरी में जो है ये प्रोसेस स्टार्ट की न्यू एजुकेशन पॉलिसी की। तो इसमें होता क्या है, 2016 मई में जो है एक कमेटी बनाई जाती है, वो कमेटी होती है committee for evolution of new education policy, जिसे T S R Subrahmanyam ji chairman कर, अ, होते हैं उसके। तो आपको ये ध्यान रखना है यहाँ पर कमेटी कौन सी बनी, बनाई गई, committee for evolution of new education policy, chairman कौन थे, टी एस आर सुब्रमण्यम। आ, ठीक है, तो ये दो पॉइंट्स आपके स्टेट पीसीएस और यूपीएससी दोनों के लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हो जाते हैं। आगे देखिए, तो बेसिकली ये जो पॉलिसी थी, इस पॉलिसी में यहाँ पे जब ये कमेटी बनाई गई तो इसने 2016 की जो है ड्राफ्ट न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2016 को रिलीज़ किया। तो जून 2017 में फिर एक नई कमेटी बनाई जाती है, committee on draft national education policy ये बनाई जाती है। तो इसके चेयरमैनशिप कौन करते हैं, डॉक्टर के कस्तूरी रंगन इसके चेयरमैन होते हैं। और इसके बेसिस पे जो होती है ड्राफ्ट न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2019 में जो है आती है और 31 मई 2019 को जो है पॉलिसी को अनवील करने की बात की जाती है। अब इससे क्या होता है, जो ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी है जो अभी आई है, तो उसके बेसिस पे क्या कहा जा रहा है, ये नई एजुकेशन पॉलिसी जो होगी ये फाउंडेशनल पिलर की तरह काम करेगी for access, equity, quality, affordability and accountability. और इसका जो एजेंडा है वो क्या है, इसका बेसिक एजेंडा है 2030 तक सस्टेनेबल डेवलपमेंट। और इसका जो बेसिक एम है वो ये है कि यूनिवर्सलाइजेशन हो प्री स्कूल और सेकेंडरी एजुकेशन का up to 100% gross enrolment level in school education by 2030। तो आपको ये टर्म याद रखना है, यहाँ पर मेन बात क्या है, 2030 याद रखना है। यूपीएससी क्या कर देगी, 2050 बना देगी, पूरा स्टेटमेंट वही रहेगा कि it aims for universalisation of education for pre school To secondary level to hundred percent in G R by two zero five zero कर देगी। अब यहाँ पर आदमी बहुत कंफ्यूज हो जाएगा क्योंकि आगे का स्टेटमेंट पूरा वही है बट लास्ट का वो बदल देंगे। और इसके अलावा कुछ एक और की पॉइंट्स हैं जो पॉलिसी में हाईलाइट किए गए हैं। जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है उसने एम्फेसाइज किया है मदर टंग के ऊपर और रीजनल लैंग्वेज के ऊपर, और ये कहा है कि ग्रेड फाइव तक जो है अपनी ही मदर टंग में पढ़ाया जाएगा। जो थ्री लैंग्वेज फार्मूला की जो बात की गई है, काफ़ी कंट्रोवर्शियल क्लॉज भी रहा है ये। तो इस पर यह कहा गया कि टिल ग्रेड एट और उसके बाद भी अगर कोई संस्कृत में एजुकेशन लेना चाहता है तो स्टूडेंट्स के पास ऑप्शन होगा जो कि थ्री लैंग्वेज फार्मूला उस पर काम किया जा सकता है। और जो इसमें क्या होगा, एक रीजनल लैंग्वेज होगी, एक शेड्यूल्ड लैंग्वेज होगी और थर्ड लैंग्वेज जो बच्चा खुद चूज़ कर सकता है। और इसमें क्या होगा, other classical language and literature of India also made available as options. तो यहाँ पे लैंग्वेज को किसी के ऊपर इम्पोज नहीं किया गया है। तो ये बेसिकली ये पॉलिसी जो है कुल मिला के ये एम्फेसाइज करती है बी इंडियन। तो मतलब एक जो राइट राइटिज्म की आइडियोलॉजी बीजेपी फॉलो करती है तो उसकी एक छोटी सी झलक दिखाई देती है। हालांकि उसे उससे हमें कोई लेना देना नहीं है, बट फिर भी आ, हमें इस पॉइंट को भी डिनाई नहीं करना चाहिए। अब higher education commission of India की जब बात करते हैं तो ये सिंगल ओवरआर्चिंग अम्ब्रेला बॉडी होगी फॉर एंटायर हायर एजुकेशन। अब मगर यहाँ पे देखिए हायर एजुकेशन की जो बात की गई है, तो मैंने आपसे जब क्वेश्चन ही देख रहे थे तभी बोला था कि हायर एजुकेशन की जो बात की जा रही है उसमें मेडिकल और लीगल एजुकेशन का जो टर्म है वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। तो दोनों को एक साथ मर्ज करने के लिए एक ही बॉडी काम नहीं कर सकती ना। हायर एजुकेशन तो अलग हो गया और मेडिकल और लीगल एजुकेशन दोनों ही डिफरेंट चीज़ें हैं, क्योंकि मेडिकल में सर्जिकल चीज़ें होंगी और चिड़फाड़ की चीज़ें होंगी, ऑपरेशंस होंगे, मगर हायर एजुकेशन की जब बात की जाएगी तो वो बीटेक भी हो सकता है, बीई भी हो सकता है, एमटेक भी हो सकता है, बीएससी भी हो सकता है। तो उसमें पूरा entire education of higher level की जो है वो बात की गई। तो यहाँ पर यह एक्सक्लूड करता है किसी मेडिकल और लीगल एजुकेशन को। और हायर एच ई सी आई का के पास जो हैं चार इंडिपेंडेंट वर्टिकल्स होंगे, तो वो कौन-कौन से होंगे? National higher education regulatory council for regulation, general education council जो होगी वो स्टैंडर्ड सेट करेगी, हायर एजुकेशन ग्रांट काउंसिल जो होगी वो फंडिंग, और नेशनल एक्रीडिटेशन काउंसिल जो होगी एनएसी जो है वो टू एक्रीडिटेट, यानी कि जो जितने भी हमारे एफिलिएशन से रिलेटेड और एक्रीडिटेशन से रिलेटेड चीज़ें होंगी वो कौन देखेगा, एनएसी देखेगी। तो हाई एच ई सी आई का फंक्शन क्या होगा? आ, इसका फंक्शन ये होगा कि ये faceless intervention through technology provide करेगी, और इसका जो पावर होगी उसमें ये पावर भी होगी कि it can penalise any higher education institution जो नॉर्म्स को कंफर्म नहीं कर रहे हैं। इसके अलावा पब्लिक और प्राइवेट हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन भी जो हैं इसके अंदर रेगुलेशन में आएंगे for accreditation of academic standards. तो आगे बात करते हैं ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन की, और ये इस वीडियो में लास्ट क्वेश्चन होगा। हम वीडियो को चार पार्ट में डिवाइड कर देते हैं क्योंकि डिस्कशन का वीडियो है और काफ़ी लंबा ये वीडियो जा रहा है, तो ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन ही इस वीडियो में रहेगा। नेक्स्ट पार्ट आपका साथ में साथ रिलीज हो जाएगा, तो आप उसे भी देख लीजिएगा। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन में ये कहता है which of the following regarding shadow puppets is true. तो यहाँ पे shadow puppets are three dimensional figure cut out of leather, puppets are placed on white screen with light falling behind creating a shadow on the screen. Ravana Chai is a theatrical shadow puppetry in Odisha region. तो देखिए यहाँ पे दो चीज़ें हैं, अगर मेरे को ये कुछ भी नहीं आता तो मैं इस क्वेश्चन को कैसे अटेम्प्ट करूँगा। तो क्या शेडो पपेट जो होगा वो थ्री डायमेंशनल फिगर होगा, तो इसको रूल आउट कर दीजिए। पहले स्टेटमेंट को अगर रूल आउट करते हैं तो देखिए one, one and two, one two and three और वन एंड टू जो है वो रूल आउट हो जाते हैं, ऑप्शन क्या बच जाते हैं टू एंड थ्री। तो इस तरीके से भी आप ऑप्शन को एलिमिनेट कर लेते हैं। मगर आपका काम क्या है, ये सौ क्वेश्चंस के जरिए जो है आपको चार सौ टॉपिक्स कवर करने हैं। तो आइए इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में जान लेते हैं। तो इंडिया में जो है जो शेडो पपेट्री है ये सर्वाइव बहुत लंबे समय से हुई है। और शेडो पपेट्स की जब हम बात करते हैं, ये फ्लैट फिगर्स हैं जो कि कटआउट होते हैं लेदर से, तभी तो उसकी शेडो सामने आएगी ना। तो पहली स्टेटमेंट तो बिल्कुल गलत हो गई कि वो थ्री डायमेंशनल फिगर हैं, तो पहली स्टेटमेंट गलत यहाँ से। और आगे जानते हैं ये जो फिगर्स हैं वो ये पेंट होते हैं किसमें, दोनों तरफ से आइडियली जो लेदर में होते हैं ये पेंट होते हैं। इसके अलावा पपेट्स जो है वाइट स्क्रीन में प्लेस होते हैं, पीछे से लाइट आती है और शेडो के जरिए जो है पपेट्री होती है। इसके अलावा जो है जो इसमें फिगर मैनिफेस्ट होते हैं वो सिल्यूहेट्स से बने होते हैं ऑन ब्लैंक स्क्रीन, जिससे एक विजुअलाइजेशन क्रिएट किया जाता है सामने वाले देखने वाले के मन में। और रावणाचार्य जो है मोस्ट थियोरेटिकल शेडो पपेट्री के लिए जाने जाते हैं पूरे उड़ीसा रीजन में। और उन्होंने जो है डियर की स्किन से भी जो है ये पपेट्स बनाए हैं to depict the dramatic postures. इसके अलावा इनमें जो होते हैं जो पपेट्स होते हैं इनमें जॉइंट्स अटैच होते हैं जो इनको और भी इस आर्ट को जो है और भी कॉम्प्लेक्स बना देता है। तो मुझे लगता है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। कैसा लगा, डिस्कशन में कोई कमी रही हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं। कोई अगर डिस्कशन के दौरान मिस्टेक अगर रह गई हो तो वो भी कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके बताएं, और कैसे हम आगे वीडियोस को इम्प्रोवाइज़ कर सकते हैं वो भी आप कमेंट करके बताएं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। पच्चीस छब्बीस से लेके पचास क्वेश्चन अगली वीडियो में, उसके बाद पूरे सौ क्वेश्चन हम लोग ऐसे ऐसे डिस्कस करेंगे। तो अल्टीमेटली हमारा एम क्या है, सारे टॉपिक्स कवर करने हैं। चार टॉपिक एक क्वेश्चन में एक लगभग होते हैं, तो चार से ट्वेंटी फाइव फोर जो हंड्रेड टॉपिक आप लोग कवर कर चुके हैं अभी तक। तो इस तरीके से आप पूरे पूरे फोर हंड्रेड टॉपिक्स जो है इस वीडियो में, ये मतलब ये इनसाइट का जो टेस्ट है इसमें ही कवर कर लेंगे। तो आगे मिलते हैं ऐसी ही वीडियो के साथ। आप आईएएस आपके साथ जुड़ा रहेगा, तो बने रहिए आप आईएएस के साथ। वीडियो को शेयर करना, लाइक करना और सब्सक्राइब करना चैनल को बिल्कुल मत भूलिएगा।